आज के MS Excel के इस chapter में हम सीखेंगे कि अगर हम कोई data है किसी seed के अगर हम थाम करते हैं और हमसे बोल दिया जाए कि इस seed का हमें total, उसका average, उसमें कितने numbers, उसका count, उस seed का maximum और minimum value अगर निकालने के लिए बोल देगे कि वो हम कैसे निकाल सकते हैं तो मैं चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं हमार पर यहां पर एक data है, डाटा में आप देख सकते हैं कि यहां पर हमारा पास यह sales हमारा क्या है 2022 का sale है और यह हमारा sale 2023 का है अब हमें सबसे पहले का करना है हमें इसका निकालना है total तो देखे total निकालने का एक तरीका पर यह होता है के साथ plus button प्रेस करें और आप देख सकते हैं कि यहां नीचे आपका इसका भी total आप चुका है यह था इसका दूसरा तरीका कि यह थो हो गया total का total करना अगर अब करना हमें इसका या में तरीक तरीक टरेंगे और यहां के और यहां यहांद हम्द tuttiं सेलेक करेंगे और इस में सुन क्या करेंगे कि हमारे क्या करना हमने सेल दोजार्टेज का सब्सक्राइब करेंगे और इसके बाद पर इस टार्टाप करना है कि यह हो कि आपका क्यों कर देना आप प्रेजियर में कितना और इस का कितना आ यह हो गया आपका difference चेक करना अब माल लिए हमें यह देखना है कि टोटल sales 2022 में कितने रुपय का हुआ तो उसके लिए क्या करेंगे जेके इसके लिए सिंपल सा हमें तरीका है यहाँ पर equal type करेंगे bracket open करेंगे यह हमाई पास देखे यहाँ पर प्राइस को सेलेक करेंगे उसको आपने कीबोर से star का button प्रेस करेंगे अश्क्रिक सिंबल और उसके बाद हमें 2022 का चेकर ना 2022 का सेलेक करेंगे ब्रैकेट करेंगे और अब इस क्या करेंगे इस काउगुले को नीचे तर ड्रैक कर देंगे तो अब आप देख सकते हैं कि सेल 2022 हमारे इस आइटम का कितने amount का सेल हुआ है वह यहाँ पर हमारा निकल कर आ चुका है ओके अब किसी तरीके से अगर हमको इसका divide करना देखना हमने यहाँ पर sum करना सीखा माइनस करना सीखा और मल्टिप्लाई करना सीखा अब हमें अगर divide करना तो कैसे करेंगे डिवाइट क्लिक करेंगे और यहाँ क्या करेंगे और यहाँ क्या करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे और फिर हमने क्या करना है इसी फ़र्मुली को नीचे तक ड्रैक करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पीस का रेट यहाँ पर निकल के आ चुका है तो यह होगी हमारा divide का यूज करना आपको जब्धी एक्सर में कोई ही फ़र्मुला भी य इसमें से किसी तीन आईटम का ही हमें इसे वताना है 2022 में 2022 में उसका खिपने अमन का शेल हुआ उसके लिए क्या करेंगे चली आप माली ज़र्म से बोला जा रहा है कि चेयर, Almira और डाइनिंग टेबल इन तीनों का सेल खितने अमन का हुआ तो हम क्या करना है कि चेयर, Almira, को वाले का से सलेख करते हैं आ यहां से हाव Lài ii हों की इसको हाइलाइट कर लेते हैं कि अब हम इसको अलिकर करना है कि इसको का सेल करते हैं हमें कंशने हैं 502022 किभी आसी होते हैं तो हम सब kr em reach करें後 और सम आकषले होता है यहां प्लिक करेंगे और यहां पिपर देंगे एंट्रर को आप देख सकतें कि यहां पर वह पास तीनो इतम का 2022 का sale amount आचुका है ऐसे एकर हम्में average देखना है कि 2022 को तो तो प्लिप एवरेज कितना आज है उसके लिखा करेंगे शेले हम क्या करेंगे यहां पर इक्कोल टाइप करेंगे, फ्रॉनर लिखके यह वेरेज, जास में आवरेज टाइप के हाँ आ गया, आप हमें 2022 का डिफिरसिक करना हुआ करेंगे, 2022 के सारे डाटा को सेलेक कर लेंगे, ड्रैकेट क्लोस करेंगे, यह देखते मुझा का यह है, एक तरीका यह हो गया, दुसरा क्या है दूसरा तरीका यह है कि अपने जिसमें डाटा का हम एवरेच ची इसे सेलेक्ट करेंगे और यहां पर एडिटिंग ग्रुप में प्रेस करें और यहां पर देखें एवरेच पर आ रहा है आप देख सकें यहां नीचे भी आपके पास इसेल का आवरेच आ चुका है र दोडर 22 का अब नेक्स्ट आप्शन हमारा क्या है नेक्स्ट आप्शन हमारा Count Numbers अब हमें यह देखना है तो हमें यह तोटल सेल्स हैं इसी कॉलम में कितने नंबर्स उसमें हैं तो इसके लिखा करेंगे एक तरीका तो यह हो गया कि ऐसे सेल्ट करेंगे वह आपस हम एडिटि क्या है यहाँ पर आएंगे एक पर टाइप करेंगे यहाँ पर क्रेंगे तॉन का लगाएंगे रैकेट कॉटन करेंगे और यहां से क्या करेंगे वापस जिस भी सेल्ट का हमें देखना है जe डाटा का तो यहां की हमारा Count Number आप जुका है तोके अब ऐसे मान लेजिए हमसक जो सबसे maximum number है उस number को sort करके दूर पर आप इसको अगर ऐसे search करेंगे तो आपको बहुत time लगे जाए तो देखे पहला तरीका क्या हो गया इसका यहां से नीचे से इसको पहला तरीका हमारे क्या हो गया इसको करने का पहला तरीका हो गया कि अपने जिसमें data का मैं कुचे उसे select करेंगे यहां प्याएंगे और इसमें को सेलेक्ट करेंगे जाके प्लोज करेंगे और आप देख सकते हैं कि यहां पर उमारा maximum value 1200 आ गया अब ऐसे एक आप वोला जाता है minimum value चेक करने के लिए उसके लिए क्या करेंगे देखिए उसका भी क्या तरीका है हमने data को सेलेक्ट किया यहां पर आगे क्लिक करेंगे अपने data को सेलेक्ट करेंगे और आप देख सकते हैं कि यहां पर आपका minimum का वैल्यू आ रहा है 1.1 तो यह था आपका MS Excel में किसी वी data के अंदर जोर घटाना भूड़ा भाग और उसका average maximum और minimum value को चेक करना तो अगर आपको जानकारी अच्छे लगी है तो चैनल को बने रहे हैं अगर आपको लाइक को सब्सक्राइब करें जिससे आपको आगे भी आशी जानकारी मिलती ही रहे हैं तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जय ही जयवारा